हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर्स में आज हम दो फरवरी का करंट पढ़ने वाले हैं। बहुत ही शानदार ये टॉपिक है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आज के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट में मध्य प्रदेश के हलवा प्रश्न भी करेंगे और साथ में आपके लिए एक क्वेश्चन भी दूँगी जिसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिटी कप राज्य स्तरीय टेनिस टूर्नामेंट किस जिले में हो रहा है? नरसिंहपुर, पन्ना, सागर या सिवनी? तो ये जो Sardar Vallabh Bhai unity cup tournament हो रहा है टेनिस का, ये नरसिंहपुर जिले के गाँव में हो रहा है। किस गाँव में हो रहा है हम आगे पढ़ते हैं। तो याद रखिएगा सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिटी कप, आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि जो सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिटी कप है वो किस प्रतियोगिता के लिए, तो आपको याद रखना है ये टेनिस टूर्नामेंट है। कहाँ हो रहा है ये? तो पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री हमारे हैं प्रहलाद सिंह पटेल, ये भी याद रखिएगा। नरसिंहपुर जिले की ग्राम पंचायत बगासपुर में <coughs> कहाँ हो रहा है? नरसिंहपुर जिले की ग्राम पंचायत बगासपुर में सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिटी कप के अंतर्गत राज्य स्तरीय टेनिस टूर्नामेंट के समापन में ये शामिल हुए थे प्रहलाद सिंह पटेल। तो याद रखिएगा कहाँ पे हुआ था? नरसिंहपुर जिले की ग्राम बगासपुर में हुआ था। अगला है, किस प्रयोगशाला में उच्च तकनीक के प्रयोग द्वारा नब्बे प्रतिशत बछिया पैदा की जा रही है? भोपाल में, इंदौर में, उज्जैन में या जबलपुर में? तो भोपाल में एक केंद्रीय बीज संस्थान है। केंद्रीय बीज संस्थान है, कहाँ पर है ये? भोपाल में है। केंद्रीय बीज संस्थान कहाँ है? भोपाल में है। और यहाँ पर जो है जो सेक्स सीटेड वीर्य उत्पादन लैब है, वहाँ पर बछियों का उत्पादन किया जा रहा है और यहाँ नब्बे प्रतिशत बछिया उत्पादित की जा रही है। तो इसको याद रखिएगा। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप हमारे Whatsup group, Telegram group, Facebook, Twitter, Insta से भी जुड़ सकते हैं। akanksha1957 मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, जहां से आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। आज मैंने जो पूरे मंथ के एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक थे उसके हलवा प्रश्न जो साथ में करवाती हूँ हर दिन, वो मैंने एक साथ मैराथन भी करा दिया है। पूरे मंथ का नहीं देखा है देख लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है वो जो आपको एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा आपने एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक का करंट नहीं देखा है तो देखते रहिएगा, क्योंकि पूरे साल का करंट आपका कवर हो जाएगा। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये हमने किया है केंद्रीय बीज उत्पादन बीज जो संस्थान है मध्य प्रदेश में, वो उन्नीस सौ अस्सी में स्थापित हुआ था और <coughs> और ये इसकी एक वीर्य उत्पादन लैब है, सेक्स सॉर्टेड वीर्य उत्पादन लैब, ये भोपाल में है, जहाँ पर उच्च तकनीक के प्रयोग द्वारा बछिया पैदा की जा रही हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो इसमें जो तकनीकी और नवीन तकनीक के उपयोग से नब्बे प्रतिशत बछिया पैदा हो रही हैं। प्रयोगशाला में दो लाख डोज प्रति वर्ष का लक्ष्य रखा गया है। अभी तक साढ़े छः लाख डोज का संग्रहण किया जा चुका है। इससे न केवल दुग्ध उत्पादन में वृद्धि हो रही है, बल्कि उत्तम नस्ल का गोवंश भी तैयार हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मंत्री संपतिया उइके ने किस जिले के स्वयं सहायता समूह को एक करोड़ पचपन लाख के स्वीकृति पत्र दिए हैं? डिंडोरी, बालाघाट, नीमच या सहरिया? तो जो संपतिया उइके हैं वो लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री हैं। इन्होंने डिंडोरी जिले के स्वयं सहायता समूह को एक करोड़ पचपन लाख की स्वीकृति दी है। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री हैं संपतिया उइके। उन्होंने मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत जो जिला स्तरीय विकास खंड होते हैं उसमें अलग अलग संगठन है, जैसे बैंक सखी, समता सखी, कृषि सखी, पशु सखी से चर्चा की और 48 स्वयं सहायता समूह को एक करोड़ पचपन लाख रुपए की ऋण स्वीकृति पत्र दी। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कितने स्वयं सहायता समूह को दिए, तो आप नंबर भी याद रखिएगा, 48 स्वयं सहायता समूह को दिए डिंडोरी जिले की। अगला है विश्व वेटलैंड दिवस दो फरवरी को इंदौर में कितने पर्यावरण विशेषज्ञ उपस्थित होंगे? देखो वेटलैंड दिवस आज है दो फरवरी को, जो कि विश्व आर्द्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। दो फरवरी को 1971 को ईरान में रामसर कन्वेंशन हुआ था आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए, विश्व में जितनी भी आर्द्र भूमि है उनके संरक्षण के लिए। तो दो फरवरी 1971 को हुआ था, तभी से दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। मतलब आज विश्व आर्द्र भूमि दिवस है। और जो अभी जो वर्तमान में सम्मेलन हो रहा है, मतलब आज का जो सम्मेलन है वो इंदौर में होगा। तो इंदौर में, इंदौर का जो सिरपुर वेटलैंड है, मध्य प्रदेश में जो सिरपुर वेटलैंड है, मध्य प्रदेश के चार रामसर स्थल में से जो सिरपुर वेटलैंड है उसमें का प्रोग्राम होगा और उसमें पूरे जो विश्व के वो करीब 200 पर्यावरण विशेषज्ञ इसमें शामिल होंगे। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। डॉक्टर मोहन यादव विश्व वेटलैंड दिवस पर शामिल होंगे और केंद्रीय पर्यावरण राज्य मंत्री अश्विनी चौबे इसमें विशेष अतिथि के रूप में होंगे। विश्व वेटलैंड दिवस जो मनाया जा रहा है, जो कार्यक्रम हो रहा है, वो पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार सह आयोजक और मध्य प्रदेश राज्य वेटलैंड प्राधिकरण द्वारा हो रहा है। इसके अलावा मध्य प्रदेश शासन इंदौर के संयुक्त सहयोग भी इसमें आयोजित हो रहे हैं, वो भी आयोजित कर रहे हैं। दो फरवरी को विश्व वेटलैंड दिवस मनाया जाता है। इस दिन उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर शहर में तालाबों को बचाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। विश्व वेटलैंड दिवस तालाबों के प्रति जागृति लाने के उद्देश्य से भी मनाया जाता है।
इस वर्ष जो इसकी थीम है वो है वेटलैंड एंड ह्यूमन बीइंग। भारत में दो लाख पच्चीस हज़ार से अधिक, पच्चीस हज़ार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्रफल में दो लाख से अधिक तालाब हैं। मध्य प्रदेश में इनकी संख्या लगभग पंद्रह हज़ार से अधिक है। राज्य शासन द्वारा तालाबों के संरक्षण के लिए अनेक उपाय किए जा रहे हैं। इसे दो वर्षों में रामसर साइट की संख्या एक से बढ़कर चार हो गई है। पहले रामसर का केवल जो भोज जो तालाब था केवल वही शामिल था, लेकिन अब वर्तमान में इसकी संख्या बढ़कर चार हो गई है। इंदौर के भी दो स्थल हैं जो रामसर साइट में शामिल हो गए हैं। इसके अलावा सांख्य सागर झील जयपुर शिवपुरी की शामिल हो गई है। इसके अतिरिक्त भोपाल इंदौर देश के उन शहरों में सम्मिलित है जो रामसर वेटलैंड सिटी के रूप में अधिमान्यता प्राप्त करने की दिशा में अग्रसर है। अभी तक कोई भी भारत की ऐसा शहर नहीं है जो रामसर सिटी कहलाने लगी हो। ज्ञातव्य है कि भारत में एक भी शहर रामसर वेटलैंड सिटी के रूप में मान्य नहीं है। आने वाले समय में भोपाल इंदौर को माना जा सकता है सिटी के रूप में। विश्व के सत्रह देशों के चालीस से अधिक शहर वेटलैंड सिटी के रूप में चिन्हा चिन्हांकित हैं। इंदौर स्थित सिरपुर वेटलैंड एक मानव निर्मित वेटलैंड है जिसमें पिछली दो शताब्दियों में प्राकृतिक विशेषताओं के साथ विकसित किया गया है। आमतौर पर पक्षी अभ्यारण्य नाम से प्रसिद्ध यह स्थल एक उथली, क्षारीय, पोषक तत्वों से भरपूर झील है। ये लुप्त प्राय जातियों सहित पौधों और जानवरों को संरक्षण देती है। यह लगभग 175 स्थलीय पौधों की प्रजातियों, छह मैक्रोफाइट, 30 प्राकृतिक और मछली प्रजातियों के साथ आठ सरीसृपों को ये रखती है। तो ये याद रखिएगा कौन सी ये वेटलैंड साइट जो है आठ सरीसृपों और उभयचरों के जीवन के लिए भी जरूरी है। तो ये सिरपुर में हो रहा है रामसर कार्यक्रम, कहाँ पे हो रहा है? मध्य प्रदेश के सिरपुर में हो रहा है, आपको याद रखना है। अगला है गिर गाय के उन्नयन के लिए अनुसंधान केंद्र कहाँ बनाया जा रहा है? गिर गाय के अनु उन्नयन के लिए जो अनुसंधान केंद्र बनाया जा रहा है, भिंड, मुरैना, श्योपुर या शिवपुरी, तो ये श्योपुर में बनाया जा रहा है। गिर गाय के उन्नयन के लिए अनुसंधान केंद्र बहुत इंपॉर्टेंट है आज क्वेश्चन। आज मुरैना में डॉक्टर मोहन यादव गए थे और वहाँ पर उन्होंने बहुत सारे विकास कार्यों की समीक्षा की, बहुत सारे बहुत सारा जो अलग अलग जगहों का शिलान्यास किया। उधर ही पे उन्होंने ये भी घोषणा की कि श्योपुर में गिर गाय के उन्नयन के लिए एक अनुसंधान केंद्र बनाया जाएगा। फ्रेंड, MPPSC प्रीलिम्स के नोट्स की बुकिंग पाँच फरवरी से होगी। जो लोग भी बुकिंग कराना चाहते हैं, जिनका नंबर मेरे पास सेव नहीं है, अपना नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव करा दीजिए। Six two six zero one nine zero nine double four मेरा नंबर है। हाई करके व्हाट्सएप पर भेज दीजिएगा, नंबर सेव हो जाएगा। पाँच फरवरी से हम न्यू सिलेबस के एक एक टॉपिक बहुत ईजी लैंग्वेज में तैयार नोट्स आपको मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। पाँच फरवरी से उसकी बुकिंग आरंभ हो जाएगी, तो आप ले सकते हैं। श्योपुर में गिर गाय उन्नयन के लिए अनुसंधान केंद्र बनेगा। देश का पहला गौ अभ्यारण्य आगर मालवा है। सरकार द्वारा स्थापित देश का पहला गाय अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले में है और इसको कामधेनु गौ अभ्यारण्य भी कहा जाता है।
ये आगर मालवा में एक सालरिया गांव है। आगर मालवा में क्या है? एक सालरिया गांव है, वहाँ पर मध्य प्रदेश गौ संवर्धन रोड द्वारा, गौ संवर्धन बोर्ड द्वारा विकसित किया गया है। आगर मालवा का जो गौ अभ्यारण्य है वो किसके द्वारा विकसित किया गया है? मध्य प्रदेश गौ संवर्धन बोर्ड द्वारा विकसित किया गया है। और वर्तमान में जो श्योपुर में बनेगा वो गिर, जो गिर नाम से बने, जो गिर गाय हैं उनके लिए अनुसंधान केंद्र बनेगा। तो याद रखिएगा गिर गायों के लिए अनुसंधान केंद्र कहाँ पर बनेगा? श्योपुर में बनेगा। फ्रेंड्स, ये चलते चलते हलवा प्रश्न है आज के दो फरवरी की। तो पहला है मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प लिली है और मध्य प्रदेश के राजकीय पुष्प का वानस्पतिक नाम लिलियम कैंडिमम है। क्या है? लिलियम कैंडिमम। दूसरा है अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का राज्य पक्षी दूधराज है और इसका वैज्ञानिक नाम पैराडाइज फ्लाई कैचर है। न्यू है चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगी उसका आंसर भी जरूर दीजिएगा। मध्य प्रदेश की प्रशासनिक राजधानी क्या है? मध्य प्रदेश की प्रशासनिक राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश की प्रशासनिक राजधानी क्या है? तो मध्य प्रदेश की प्रशासनिक राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी क्या है? मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी जबलपुर है। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी क्या है? तो मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी जबलपुर है। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी क्या है? तो मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी सिंगरौली है। ऊर्जा राजधानी क्या है? सिंगरौली है। मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है? ग्रीष्मकालीन राजधानी पचमढ़ी है। आर्थिक व खेल राजधानी कौन सी? आर्थिक व खेल राजधानी इंदौर है। संगीत राजधानी क्या है? संगीत राजधानी मैहर है। संगीत राजधानी कौन सी है? मैहर है। मैहर जो कि पचपनवा जिला बन चुका है। किस दिन बना है ये पचपनवा जिला? पाँच अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश का पचपनवा जिला मैहर बन चुका है। कब बना है? पाँच अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश का पचपनवा जिला बन गया है मैहर। एक सेकेंड। अब आज का क्वेश्चन है, पांडव फॉल्स कहाँ पर है? पेंच राष्ट्रीय उद्यान, घोघा जीवाश्म पार्क, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान या माधव राष्ट्रीय उद्यान? आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है कि पांडव फॉल्स कहाँ पर है। सभी लोग कमेंट करके इसका आंसर जरूर देंगे, पांडव फॉल्स कहाँ है, पांडव फॉल्स कहाँ है, ये सभी लोग आप लोग मुझे कमेंट करके आंसर जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.